हेलो स्टूडेंट, आज हम देखेंगे मेजरमेंट ऑफ Tonicity और मेथड्स ऑफ एडजस्टिंग आइसोटोनिसिटी। इस पूरे वीडियो में हम ये देखेंगे कि कोई सॉल्यूशन की हम Tonicity को कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, साथ के साथ अगर कोई सॉल्यूशन आइसोटोनिक नहीं है ब्लड के और लैक्रिमल फ्लूइड के, तो उनकी उस सॉल्यूशन की हम आइसोटोनिसिटी को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं जिससे कि वो सॉल्यूशन isotonic solution बन जाए। तो हम शुरुआत करेंगे मेजरमेंट ऑफ Tonicity से इस वीडियो में। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो में। किसी भी सॉल्यूशन की Tonicity को हम दो मेथड से डिटरमाइन कर सकते हैं। पहली है Haemolytic Method और दूसरी है Colligative Method. जैसे कि हमें नाम से पता चल रहा है कि इसमें हीम वर्ड का यूज हुआ है, इसका मतलब ये कि इसमें हमने ब्लड का इस्तेमाल किया है। और Colligative Method जो है वो कंप्लीटली सॉल्यूशन की प्रॉपर्टी डिपेंडेंट मेथड है। तो हम शुरुआत करेंगे Haemolytic Method से। Haemolytic Method जो है इसका प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर हमने किसी ड्रग के सॉल्यूशन को एक बीकर में लेंगे और उसमें हम आरबीसी को क्या कर देंगे, सस्पेंड कर देंगे। थोड़े समय बाद हम उस आरबीसी का शेप और साइज को, जो कि उस टेस्ट सॉल्यूशन या उस ड्रग सॉल्यूशन में सस्पेंडेड थी, उसे माइक्रोस्कोप के अंदर, तो हम उसे क्या करेंगे, यहाँ से लेंगे और माइक्रोस्कोप के अंदर हम उसे देखेंगे। अगर आरबीसी का शेप और साइज चेंज नहीं हुआ है तो इसका मतलब ये कि वो सॉल्यूशन क्या है, आइसोटोनिक इन नेचर है। और अगर उसका शेप और साइज चेंज हो गया तो इसका मतलब ये कि वो isotonic solution नहीं है, या तो वो हाइपर हो गया या फिर वो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बन गया है। इस मेथड को मोर एक्यूरेटली करने के लिए क्या किया जाता है कि हम हेमेटोक्रेट्स का यूज करते हैं। हेमेटोक्रेट्स एक तरह की ट्यूब्स होती हैं, ठीक है, जिन्हें सेंट्रीफ्यूज किया जाता है और उसमें हम कैलकुलेट कर लेते हैं वॉल्यूम ऑफ द आरबीसी, कि आरबीसी का वॉल्यूम कितना बन रहा है, और फिर उन्हें हम कैलकुलेट कर सकते हैं। मतलब हमने आरबीसी पूरे ब्लड में से सेपरेट करके उसे हम फिर इसमें क्लियरली देख सकते हैं और पता लगा सकते हैं। इसकी एग्जैक्ट प्रोसीजर क्या है और इसको हम किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, तो ये टोटल आपको इसमें समझ में आया होगा कि Haemolytic Method जो है वो आरबीसी पे डिपेंडेंट है। हम जो भी हमारा ड्रग या सैंपल सॉल्यूशन होगा उसको हम, उसमें हम आरबीसी को या ब्लड को सस्पेंड करेंगे और उसमें होने वाले आरबीसी में होने वाले चेंजेस को नोट करेंगे। इसकी प्रोसीजर क्या है, इसकी प्रोसीजर करने के लिए हम दो टेस्ट ट्यूब लेते हैं।
एक टेस्ट ट्यूब जिसे हम ट्यूब ए बोल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप एरो से देख रहे होंगे, इस टेस्ट ट्यूब में हम ब्लड लेंगे और 5 M L zero point nine percent weight by volume solution of NaCl मिलाएंगे। ठीक है, जीरो, जैसे कि हम जानते हैं कि zero point nine percent weight by volume solution NaCl का कौन सा सॉल्यूशन है, isotonic solution. मतलब हमने ब्लड में isotonic solution जो है वो लिया है। दूसरी ट्यूब में हम क्या करेंगे, दूसरी कैपिलरी ट्यूब में क्या लेंगे हम, हम वही सेम ब्लड सैंपल लेंगे और उसमें हमारे सैंपल सॉल्यूशन को मिला देंगे। उसका वॉल्यूम भी कितना होगा, फाइव एम एल होगा। तो दोनों तरफ हमने पाँच पाँच एम एल हमारा सॉल्यूशन लिया, एक में isotonic solution लिया, एक में हमको जिस ड्रग को, जिस ड्रग का Tonicity देखना है उसका सॉल्यूशन हमने पाँच एम एल लिया है। दोनों ट्यूब को फिर क्या करेंगे हम, सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे। दोनों ट्यूब को क्या कर लेंगे, फिर सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे। सेंट्रीफ्यूज हो जाने के बाद जो ब्लड सेल्स हैं वो कंसंट्रेट हो जाएंगी at the end of the tube. ठीक है, मतलब वो ट्यूब के बॉटम में इकट्ठी हो जाएंगी। तो ये सेंट्रीफ्यूज की मशीन कुछ इस तरीके से होती है जिसमें हम ये सेंट्रीफ्यूगेशन करते हैं। ये हाई स्पीड पे रोटेट होती है। ठीक है, इस हाई स्पीड पे रोटेट होने के कारण ब्लड जो है सस्पेंडेड सेल्स वो एक बॉटम में इकट्ठी हो जाती है। जब वो बॉटम में इकट्ठी हो जाती है तो फिर हम उस जो सेल्स एक जगह इकट्ठी हो गई हैं उसका वॉल्यूम जो है उन्होंने कितना ऑक्यूपाई किया है वो हम कैलकुलेट करते हैं। इसको बोलते हैं पीसीवी, पैक्ड सेल वॉल्यूम, मतलब सेल के द्वारा कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया गया, कितना वॉल्यूम लिया गया उस ट्यूब में, उसको हम मेजर कर लेते हैं। ठीक है, फिर पीसीवी जो हमारी बी ट्यूब का था उसको हम कंपेयर करते हैं पीसीवी ए ट्यूब से। अब ए ट्यूब में क्या था, isotonic solution था, और बी ट्यूब में क्या था, हमारा सैंपल सॉल्यूशन के साथ ब्लड था। तो दोनों में हम फिर कंपेयर करते हैं। तो कंपेयर करने से क्या रिजल्ट हो सकते हैं उसकी हम पॉसिबिलिटी देख लेते हैं। ठीक है, तो फिर से, फिर से मैं बता दे रहा हूँ कि इसके हमने क्या किया, दो टेस्ट ट्यूब ली, दो ट्यूब ली, कैपिलरी ट्यूब, एक में हमने ब्लड लिया, ठीक है, दूसरे में भी हमने ब्लड लिया, तो दोनों तरफ ब्लड ले लेंगे। एक में हम isotonic solution sodium chloride का मिलाएंगे, दूसरे में हम सैंपल सॉल्यूशन मिला देंगे। दोनों की क्वांटिटी पाँच पाँच एम एल। फिर दोनों ट्यूब को हम सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे। सेंट्रीफ्यूज करने के बाद हम पीसीवी के कैलकुलेट करेंगे। पीसीवी मतलब कि पैक्ड सेल वॉल्यूम, सेल ने कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया, कौन सी सेल ने, जो भी आरबीसी और जो दूसरी सेल्स जो है उसने कितना वॉल्यूम यूज किया इस कैपिलरी ट्यूब का। तो इससे अब क्या रिजल्ट निकलता है वो हम देख लेते हैं। तो रिजल्ट्स क्या क्या हो सकते हैं उसकी पॉसिबिलिटी ये है कि जो पैक्ड वॉल्यूम था, मतलब पीसीवी जो था, वो दोनों टेस्ट ट्यूब का बराबर है।
दोनों टेस्ट ट्यूब का बराबर होगा तो इसका मतलब ये कि ए में isotonic सॉल्यूशन था और बी में सैंपल सॉल्यूशन था, दोनों का वॉल्यूम सेम है, मतलब जो बी ट्यूब है वो एक isotonic सॉल्यूशन लिए हुए हैं, मतलब हमारा सैंपल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, आइसोटोनिक हो जाएगा अगर दोनों का वॉल्यूम बराबर है तो। ठीक है, दो और पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि पीसीवी जो है वो ज्यादा हो ए की तुलना में। तो जैसे कि इसमें हम देख रहे हैं कि इस ए की तुलना में इस बी ट्यूब का वॉल्यूम ज्यादा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सॉल्यूशन हाइपोटोनिक होगा। हाइपोटोनिक होने से क्या होगा, आरबीसी स्वेलिंग हो जाएगी, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा था जब हमने isotonic solution देखे थे, तो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन जो है वो स्वेलिंग कॉज करते हैं और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन जो है वो श्रिंकी, श्रिंकीज करते हैं आरबीसी को, ये हम देख चुके हैं। तो स्वेलिंग होने के कारण क्या होगा, पीसीवी मतलब वॉल्यूम जो है वो ज्यादा हो जाएगा, तो नॉर्मल से ज्यादा वॉल्यूम होगा तो वो सॉल्यूशन कौन सा हो जाएगा, हाइपोटोनिक हो जाएगा। ठीक है, इसका उल्टा कि अगर उसका सॉल्यूशन जो हमारी सैंपल ट्यूब का सॉल्यूशन जो है वो उसका पीसीवी जो है नॉर्मल स्टैंडर्ड से जिसमें कि isotonic सॉल्यूशन था उससे कम हो तो वो कौन सा सॉल्यूशन कहलाएगा, हाइपरटोनिक। तो बाय this method हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारा सॉल्यूशन कौन से टोन का है, या आइसोटोनिक है, हाइपरटोनिक है या फिर हाइपोटोनिक है। ये इस मेथड के द्वारा हम पता लगा सकते हैं। दूसरी जो मेथड्स हैं वो है हमारी Colligative Methods. तो Colligative Methods क्या है, Colligative Methods जो है वो कंप्लीटली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज जो सॉल्यूशंस की होती हैं उस पर डिपेंडेंट होती है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सॉल्यूशन की कौन-कौन सी होती है, जैसे कि lowering of the vapour pressure, depression in freezing point etcetera, और भी बहुत सारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं, उन पे बेस्ड हम ये वाली मेथड्स देखते हैं जिसके द्वारा हम ये पता लगा सकते हैं कि कोई सॉल्यूशन आइसोटोनिक है या नहीं, और अगर नहीं है तो उसे हम isotonic सॉल्यूशन कैसे बना सकते हैं। ठीक है, मतलब हम उस मेथड्स, ये उस मेथड्स में से जिसके द्वारा हम आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर isotonicity of the solution may be determined by determining the colligative property. इस पे बेस्ड कौन-कौन सी मेथड्स हैं, मैं बेस्ड चार बेसिक मेथड्स है, based on the molecular concentration, freezing point data पे बेस्ड हो, और sodium chloride equivalent E value method जिसको बोलते हैं, White-Vincent method या फिर V-Value Method. ये चार तरह की मेथड्स जो हैं वो हम आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट करने के लिए और उसे कैलकुलेट करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो हम वन बाय वन ये चारों देखेंगे, इन चारों मेथड्स को हम वन बाय वन देखेंगे कि इनमें हम कैसे आइसोटोनिसिटी का कैलकुलेशन कर सकते हैं और उसे हम कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले freezing point depression method से। Freezing point depression method, ठीक है, freezing point depression मतलब कि अब हम जानते हैं कि body fluids such as the blood and plasma और लैक्रिमल सिक्रेशन, तो ब्लड प्लाज्मा और लैक्रिमल सिक्रेशन का freezing point जो है वो कितना है, minus zero point five two degree Celsius. ठीक है, कितना freezing point है उसका, minus zero point five two degree Celsius. ऐसा क्यों हो रहा है ये? Due to the solute present, उसमें जो सस्पेंडेड सॉल्यूट्स है और जो भी आयनिक concentration है उसके कारण ऐसा हो रहा है। ठीक है, इसके साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि zero point nine percent weight by volume solution NaCl जो है उसका वो एक isotonic सॉल्यूशन है, तो इसका मतलब ये कि उसका freezing point भी इसके बराबर होना चाहिए, that is minus zero point five two degree Celsius. तो ये दोनों सॉल्यूशन आइसोटोनिक है, इसलिए इनका freezing point भी एक जैसा है। तो ऐसा कोई और सॉल्यूशन हम लें जिसका freezing point भी minus zero point five two degree Celsius के बराबर हो जाए। ठीक है, या हम ये बोले कि ऐसे जो भी सॉल्यूशन जो कि फ्रीज होते होंगे minus zero point five two degree five two degree Celsius पे, वो सभी आइसोटोनिक होंगे। ठीक है, या तो हम ये पता लगा लें कि ये सॉल्यूशन कितने पे डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज होता है, अगर वो zero point minus zero point five two degree Celsius पे फ्रीज होता है मतलब वो आइसोटोनिक है, और अगर नहीं होता होगा तो वो नहीं है। ठीक है, या हम इस सॉल्यूशन को ऐसा सॉल्यूशन बना दें जिससे कि उसका freezing point जो है वो minus zero point five two degree Celsius के बराबर हो जाए, तो हम उसकी आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट ऐसा कर सकते हैं और उसके द्वारा हम उसे isotonic सॉल्यूशन बना सकते हैं। तो adjustment of the tonicity of the solution is simplified. हम इसको कैसे कर सकते हैं? If the freezing point of the one percent solution of substance whose tonicity is to be adjusted, तो हमको क्या क्या पता होना चाहिए इसके एडजस्ट, इस मेथड से एडजस्टमेंट करते वक्त, जिसका हमको Tonicity एडजस्ट करनी है उसके एक परसेंट सॉल्यूशन का freezing point हमें पता होना चाहिए। ठीक है, दूसरा हमको freezing point one percent solution of adjusting substance, ठीक है, तो जिससे हम एडजस्ट करेंगे उसके भी एक परसेंट सॉल्यूशन का हमको freezing point पता होना चाहिए। तो दो चीजें पता होना चाहिए, जिसको एडजस्ट करना है, जिस सॉल्यूशन को एडजस्ट करना है उसके एक परसेंट सॉल्यूशन का freezing point, और जिससे एडजस्ट करना है उसके भी एक परसेंट सॉल्यूशन का freezing point हमको पता होना चाहिए। इस पूरी value को हम, इस पूरी value को हम परसेंटेज में डिनोट करते हैं। जो भी हमारा आंसर आएगा उसे हम परसेंटेज में डिनोट करेंगे। ठीक है, इसके हम एक एग्जाम्पल से लेंगे तो ये आपको समझ में आएगा कि कैसे करते हैं। हम यहाँ पे एग्जाम, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अपन को दो सौ, दो चीजों की जरूरत होती है, एक उस सब्सटेंस के वन परसेंट सॉल्यूशन के freezing point का, जिससे कि हमें सॉल्यूशन का आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट करना है, और एक उसका freezing point data जिसका आइसोटोनिसिटी एडजस्ट होना है, मतलब वो हमारा सैंपल सॉल्यूशन होगा। तो इसको हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं और इसको लिए एक सिंपल फॉर्मूला है जिसके द्वारा हम इस किसी भी सॉल्यूशन को आइसोटोनिक बनाने के लिए हम एक जनरल क्वांटिटी उसकी पता लगा सकते हैं जिससे कि हम उसका आइसोटोनिक बना सके। तो इसको हमको क्या करना रहेगा, डब्ल्यू क्या है यहाँ पे इस फॉर्मूला में, डब्ल्यू जो है वो उस सब्सटेंस का वेट है जिसको हम ऐड करेंगे हमारे ड्रग सैंपल में आइसोटोनिक बनाने के लिए, ठीक है। उस सब्सटेंस का वेट है, ठीक है, 100 एम एल में उस सब्सटेंस का वेट है 100 एम एल में, जिसे हम ऐड करेंगे अपने ड्रग सैंपल को आइसोटोनिक बनाने के लिए। 0.52 क्या है ये, ये freezing point data है ब्लड का और लैक्रिमल फ्लूइड का। ए यहाँ पे क्या है, ए है यहाँ पे freezing point of the unadjusted solution, मतलब कौन सा, हमारा ड्रग सैंपल का जो freezing point है। जैसे मैंने बोला था आपको पहले भी कि 1% सॉल्यूशन का हमको freezing point data चाहिए होगा हमारे ड्रग सैंपल का। और बी क्या है यहाँ पे, freeze depression of freezing point of water produced by the 1% weight by volume of added substance, ठीक है। तो हम पानी में 1% सॉल्यूशन बनाएंगे हमारे एडजस्टिंग सब्सटेंस का और उसका freezing point data जितना होगा वो हम यहाँ पे बी वैल्यू लेंगे। तो दोनों को हम यूज करेंगे और इसके थ्रू हम उस अमाउंट को पता लगा सकते हैं जिससे कि हम हमारे ड्रग सैंपल के सॉल्यूशन को या हमारे सॉल्यूशन को हम आइसोटोनिक बना सकें। कुछ लिटरेचर में इस तरीके का भी फॉर्मूला दिया हुआ है, तो इस फॉर्मूले में और इस फॉर्मूले में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक है। इसको हम कैसे पता लगाएंगे कि अंतर कैसे नहीं है, तो ये जो 0.52 है ये क्या है, freezing point of the tear और लैक्रिमल फ्लूइड, तो ये यहाँ पे भी वैसे ही लिखा हुआ है, ठीक है। फिर ये ए क्या है, freezing point of the drug, मतलब जिसका हमको एडजस्टमेंट करना है। और बी क्या है, freezing point of the adjusting substance, मतलब उसका freezing point जिससे हमें उसमें एडजस्टमेंट करना है। तो एक को एडजस्ट करना है किसी के साथ, किसी के द्वारा करना है, तो ये वो सब्सटेंस है जिसके द्वारा हम करेंगे, ये वो सब्सटेंस है जिसके द्वारा हम एडजस्टमेंट करेंगे, और ये वो ड्रग सॉल्यूशन का freezing point होगा जिसमें हमको एडजस्टमेंट करना होगा। तो ये वही फॉर्मूला है, लेकिन इसको बस रिप्रेजेंटेशन इसका डिफरेंट है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि किसी लिटरेचर में अगर आपको इस तरह का डाटा इस दर, इस तरीके का अगर फॉर्मूला मिले तो वो भी सही है, बस उसका रिप्रेजेंटेशन अलग तरीके से किया गया। तो हम आगे बढ़ते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं।
इस एग्जाम्पल में हम क्या देख रहे हैं, the amount of sodium chloride required to, अब हमको यहाँ पे क्या डिटरमाइन करना है, amount of sodium chloride, sodium chloride का अमाउंट निकालना है। One percent solution of cocaine hydrochloride isotonic with blood plasma, हमको sodium chloride का वो अमाउंट पता लगाना है जिसके द्वारा हम एक परसेंट सॉल्यूशन कोकेन हाइड्रोक्लोराइड को आइसोटोनिक बना सके ब्लड प्लाज्मा के। गिवन डाटा क्या है, freezing point of the one percent weight by volume solution of hydrochloric cocaine hydrochloride that is minus zero point zero nine degree Celsius और वन परसेंट एनएसीएल का zero minus zero point five seven six degree Celsius. तो हमको एग्जाम्पल में इसमें क्या दिया हुआ है, अनएडजस्टेड सॉल्यूशन, ठीक है, वो कौन सा है हमारा वन परसेंट कोकेन हाइड्रोक्लोराइड है। एडजस्टिंग सब्सटेंस इसमें क्या हो जाएगा, sodium chloride. तो हमको sodium chloride का ही अमाउंट निकालना है कि हम इसको कितना एक परसेंट सॉल्यूशन कोकेन में मिलाएँगे जिसके कारण कि वो आइसोटोनिक हो जाए, यही हमको डिटरमाइन करना है। तो इससे हमको अब हमारे फार्मूला के हिसाब से जो हमारा फार्मूला था W is equal to zero point five two minus A upon B, उसमें अब देख लेते हैं हम यहाँ पे क्या है। तो जो कोकेन हाइड्रोक्लोराइड का freezing point होगा वो क्या होगा, value ए होगी और उसका डाटा कितना है zero point zero nine degree Celsius. Freezing point of the one percent weight by volume solution of NaCl, जिससे कि हम आइसोटोनिसिटी एडजस्ट कर रहे हैं, उसकी value क्या है, वो क्या है, बी value है और उसका डाटा कितना है, minus zero point five seven six degree Celsius. तो अब इसको इस फॉर्मूले में हम रख देंगे जो हमारा W is equal to formula था, तो ये क्या है हमारा W है यहाँ पे, amount of adjusting substance required, तो ये W है, ये हंड्रेड एम एल के हिसाब से आएगा हमको, है ना। तो इसको value रख दीजिए आप, सिंपल सा है। हमने यहाँ पे zero point five two minus zero point zero nine upon zero point five seven six को यहाँ पे value रखी, तो value कितने है हमारे को zero point seven four six grams. अब ये ग्राम में आएगा, कितने एम एल के लिए, सौ एम एल के लिए। हमेशा value हमको हंड्रेड एम एल के लिए ही मिलेगी। Hence, by adding the zero point seven four six gram of NaCl in one percent cocaine hydrochloride, finally solution become a isotonic. तो इतना ग्राम हम अगर NaCl one percent cocaine hydrochloric के सॉल्यूशन में मिला देंगे तो हमारा सॉल्यूशन क्या बन जाएगा, आइसोटोनिक बन जाएगा। आइसोटोनिक बन जाएगा मतलब उसका freezing point भी कितना हो जाएगा, zero minus zero point five two degree Celsius के बराबर हो जाएगा। एक और हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, इससे और भी हम समझ सकते हैं। यहाँ पे भी हमको क्या निकालना है, सोडियम का concentration निकालना है, sodium chloride का concentration निकालना है कि वो कितना रिक्वायर्ड होगा to make a one percent boric acid solution isotonic with the blood plasma.
ठीक है, इसमें हमको क्या क्या दिया हुआ है, freezing point दिया हुआ है, एफ पी मतलब freezing point, one percent weight by volume solution of boric acid का freezing point कितना है, minus zero point two double eight degree Celsius. ठीक है, freezing point of one percent weight by volume solution of sodium chloride का कितना है, minus zero point five seven six, ये हमने पिछले रिकॉर्ड में। अब इसको बस इसको ए आपकी value ये हो गई, बी value आपकी ये हो गई, तो हमको ये जो परसेंटेज मिलेगा इतना आप हम सौ gram sodium chloride one percent boric acid solution में मिलाएंगे तो हमको वो सॉल्यूशन आइसोटोनिक हो जाएगा। वेरी सिंपल रिएक्शन है। अब आ जाते हैं हम मेथड टू पे, molecular concentration method. Molecular concentration method में हम कैसे करते हैं, तो अभी हमने देखा कि freezing point method depends on the concentration of solute dissolve them. ठीक है, जितन, ठीक है, तो जितना फ्रीज सॉल्यूट होगा उस हिसाब से उसका freezing point जो है वो चेंज होता जाएगा। तो increase in the concentration of solute lower in the freezing point. तो अगर हम सॉल्यूट का concentration बढ़ाते चलेंगे तो freezing point जो है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। Thus the freezing point is the function of concentration of gram moles of solute. हम इसको इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि हमने उसमें कितने gram of gram moles of solute मिला है, सॉल्यूट को हम कैलकुलेट कर लें हम ग्राम मोल के सेंस में। ठीक है, मतलब मॉलिक्यूलर concentration के सेंस में हम उसे कैलकुलेट भी कर सकते हैं। So in other words it depends on the number of ion. इसका मतलब अगर हम मॉलिक्यूलर concentration के बेस पे समझे तो इसका मतलब ये कि वो किस पे डिपेंड है, नंबर ऑफ आयन पे, वेट ऑफ सब्सटेंस पे और इट्स मॉलिक्यूलर वेट पे। तो isotonicity of zero point nine percent sodium chloride की हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, बाय यूजिंग this data कि concentration कितना है, zero point nine percent weight by volume solution sodium chloride का है। ठीक है, नंबर ऑफ इफेक्टिव आयन मतलब नंबर ऑफ आयन भी ले लिए और molecular weight of sodium chloride ले लिया। ठीक है, तो जितना अमाउंट था, जितना वेट था, तो zero point nine percent weight by volume solution में sodium chloride कितना है, zero point nine ग्राम है। तो हमने ये यहाँ पे ग्राम लिया, G, G is represented to the grams. Number of effective ion मतलब कि एन, और number molecular weight of the, उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एम से। तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो हमको कितनी value मिली, zero point zero three पर हंड्रेड एम एल में, क्योंकि यहाँ पे हमने परसेंटेज सॉल्यूशन लिया था sodium chloride का, ये परसेंटेज है इसलिए ये हंड्रेड एम एल के हिसाब से ही इसमें value आएगी। So the molecular concentration of plasma is zero point zero three percent. हमने sodium chloride का निकाला, sodium chloride किसका आइसोटोनिक है, ब्लड का। तो हम अगर sodium chloride का मॉलिक्यूलर concentration पता चल गया मतलब ब्लड का भी उतना ही मॉलिक्यूलर concentration होगा।
Therefore any solution having molecular concentration of 0.03%, तो जिस भी सॉल्यूशन का मॉलिक्यूलर concentration 0.03% होगा वो आइसोटोनिक होगा ब्लड के। जैसे कि हमने पिछली मेथड में देखा था कि freezing point जिसका भी minus zero point five two degree Celsius के बराबर हो जाएगा वो आइसोटोनिक हो जाएगा ब्लड के। ऐसे ही यहाँ पे मॉलिक्यूलर concentration जिसका भी 0.03% हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आइसोटोनिक हो जाएगा। तो इसी पे बेस्ड हम इस, ये इसका प्रिंसिपल हो गया। अब इस पे बेस्ड हम इसकी फॉर्मूला और कैलकुलेशन देख लेते हैं। तो इसका फॉर्मूला जो है वो दो तरह, दो कंपाउंड्स के लिए अलग-अलग रहेगा। तो formula for calculating the weight by volume percent of ionizing substance, ऐसे सब्सटेंस जो कि आयोनाइज होते हैं उसके लिए फॉर्मूला अलग होगा और ऐसे सब्सटेंस जो कि नॉन आयोनाइजिंग होते हैं उसके लिए फॉर्मूला अलग होगा। तो सबसे पहले नॉन आयोनाइजिंग सब्सटेंस के लिए हमको फॉर्मूला करना है। तो weight by volume percent of substance required, जिसको भी हमको, जिससे भी हम एडजस्ट करेंगे उसका ये weight by volume percentage solution amount देगा। 0.03% ये कहाँ से आया, ये पिछली प्रीवियस कैलकुलेशन से आया, ठीक है। जैसे कि हमने इस freezing point वाले में भी 0.52 value ली थी, वो कहाँ से ली थी, वो उसका freezing point था ब्लड का। ऐसे ही हमने मॉलिक्यूलर concentration लिया है ब्लड प्लाज्मा का यहाँ पे, ठीक है, into gram molecular weight of substance. तो इसका हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं इस फॉर्मूले को। तो W is equal to 0.03 into M. M यहाँ पे क्या है, concentration required in, W क्या है यहाँ पे, concentration required in grams per 100 ml। तो वही परसेंटेज सॉल्यूशन का ये मतलब है। और एम क्या है, molecular weight of the solute. अगर हम इसको लीटर के हिसाब से करेंगे तो सिर्फ ये value जो है बीच की ये चेंज हो जाती है, बाकी सब कुछ सेम वैसा का वैसा ही रहता है। तो अगर आप लीटर के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे तो ये वाली value में सिर्फ चेंजेस आएगा, बाकी सेम वैसा का वैसा ही फॉर्मूला रहता है। अगर आयोनाइजिंग सब्सटेंस होंगे तो सिर्फ यहाँ पे एक चीज जुड़ जाती है, वो है नंबर ऑफ आयंस हमको और ऐड करने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले फॉर्मूला में divided by number of ions हो जाते हैं, ठीक है। तो number of ions produce from the solute, अगर सॉल्यूट आयोनाइजिंग है तो मतलब जिससे हम एडजस्ट कर रहे हैं उसका है, अगर वो आयोनाइजिंग है तो हम उसका वो क्वांटिटी यहाँ पे लिख लेते हैं। चलिए हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं, उससे और ये क्लियर होगा कि find the proportion of boric acid required to make a solution isotonic. हमको बोरिक एसिड का एक वो लेना है। अब बोरिक एसिड का मॉलिक्यूलर वेट कितना है, 62। तो W हमको ये पता लगाना है कि बोरिक एसिड कितना लेना चाहिए। 0.03 value हमने ली, M यहाँ पे किसका आ गया, उसका मॉलिक्यूलर वेट। तो हमने इसको सिंप्लीफाई किया तो ये किसकी वैल्यू कितनी आई, 1.86। तो इस बार अब नॉन आयोनाइजिंग सब्सटेंस है बोरिक एसिड, इसलिए हमने यहाँ पे एन का यूज नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि ये नॉन आयोनाइजिंग सब्सटेंस है। ठीक है, तो 1.86 gram of boric acid required to 100 ml solution to make it isotonic with the blood. अगर हम बोरिक एसिड का 1.86 ग्राम 100 एम एल में मिलाएंगे तो वो आइसोटोनिक हो जाएगा किसके, ब्लड के। तो ये सिंपल मेथड है। आगे की मेथड देख लेते हैं, दो मेथड्स और बची हुई हैं। अगली मेथड जो है वो है sodium chloride equivalent method. ठीक है, इसका मतलब ये नाम से पता चल रहा होगा कि अगर हम किसी सब्सटेंस को sodium chloride के इक्विवेलेंट बना लें तो sodium chloride का 0.9% सॉल्यूशन जो है वो आइसोटोनिक होता है ब्लड के। तो grams of sodium chloride that will produce the same osmotic press effect as the 1 gram of that drug. ठीक है, ये इसका बेसिक बेस है जो भी हम इस मेथड का यूज कर रहे हैं। तो ग्राम ऑफ sodium chloride कितना ऑस्मोटिक प्रेशर सेम प्रोड्यूस करेगा जितना कि हम 1 ग्राम ऑफ ड्रग सैंपल लेते हैं। तो it is used to convert the specified concentration of medicament to the concentration of NaCl. हम इसमें क्या कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं एक concentration ऑफ मेडिकामेंट को concentration ऑफ NaCl में। ठीक है, which will produce the same osmotic effect. तो सेम ऑस्मोटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे, इसका मतलब ये कि वो आइसोटोनिक हो जाएगा। तो हम उस ड्रग concentration ऑफ ड्रग को इक्विवेलेंट बना रहे हैं concentration ऑफ sodium chloride के। This is the base. तो वो sodium chloride के इक्विवेलेंट हम उसको बना रहे हैं, इतना ही बस इसमें बात है। ठीक है, तो अगर हम उसको इसके इक्विवेलेंट बना लेंगे तो वो भी isotonic सॉल्यूशन हो जाएगा। To make a solution of a particular drug isotonic with blood plasma, अगर हमको किसी का ड्रग का सॉल्यूशन ब्लड को हम आइसोटोनिक बनाना है तो हम उसमें क्या करेंगे, the sodium chloride equivalent value, हमको एक वैल्यू डिटरमाइन करनी पड़ेगी ऑफ that drug, उस ड्रग की sodium chloride equivalent value हमको डिटरमाइन करनी पड़ेगी। Noted from the reference table, तो there are the lots of reference table in the books, जो एक बहुत सारी टेबल्स ऐसी दी हुई हैं जहां से भी हम ये sodium chloride equivalent value को डिटरमाइन कर सकते हैं। या फिर इस ई वैल्यू जो है इसको हम जो भी हमको ई Value मिलेगी इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे with the percentage of the drug solution. ठीक है, तो ये हमने परसेंटेज ऑफ ड्रग सॉल्यूशन से ई Value को क्या करा, मल्टीप्लाई कर लिया। And the result is obtained is subtracted from the 0.9%। तो 0.9 क्यों ले रहे हैं, क्योंकि sodium chloride का 0.9% सॉल्यूशन क्या होता है, आइसोटोनिक होता है। ठीक है, the difference of the value, तो हमको इसका जो डिफरेंस मिलेगा, the difference in the value so obtain is the amount of NaCl। इससे हमको NaCl का वो अमाउंट पता चलेगा that is needed to adjust the tonicity of the solution. इससे हमको sodium chloride का वो सॉल्यूशन, वो अमाउंट पता चल जाएगा जो कि हम ड्रग में डालेंगे, ड्रग के सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, आइसोटोनिक विद द सब्सटेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, percentage of sodium chloride required for the adjustment. हमको sodium chloride कितना चाहिए, ठीक है, 0.9% हमने क्यों क्यों लिया, क्योंकि इतना परसेंटेज सॉल्यूशन sodium chloride का आइसोटोनिक होता है। Percentage of medicament of solution, जितना भी परसेंटेज हमको लेना है उसको sodium chloride equivalent value से मल्टीप्लाई करना है। ई Value को हम कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, उसका फॉर्मूला ये दिया हुआ है किसी भी ड्रग के। तो sodium chloride equivalent of the medicament मतलब ई Value, इस ई Value को हम कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, freezing point depression produce by a solution of medicament. ठीक है, किसी भी ड्रग के सॉल्यूशन के द्वारा जितना freezing point डिप्रेशन किया गया है और सेम concentration sodium chloride का, जितना कि हमारे ड्रग का concentration है उतने ही concentration के sodium chloride के सॉल्यूशन द्वारा जितना freezing point डिप्रेशन किया हुआ उसका रेशो जो है वो ई Value कहलाता है। तो ई Value को हम इस, इस वाली इक्वेशन से डिटरमाइन कर सकते हैं और उस ई Value को हम यहाँ पे रखेंगे, परसेंटेज ऑफ मेडिकामेंट सॉल्यूशन से मल्टीप्लाई करेंगे, सब्सट्रैक्ट कर देंगे 0.9% से, तो हमको sodium chloride की वो क्वांटिटी पता चल जाएगी जिससे कि हम आइसोटोनिसिटी का एडजस्टमेंट कर सकते हैं। यही इसका बेस है इस मेथड का। इसका भी हम एग्जांपल देख लेते हैं तो हमको ये मेथड क्लियर हो जाएगी। तो find out the amount of sodium chloride required needed to make a solution 0.5% of KCl isotonic with the blood plasma. अब पोटेशियम क्लोराइड के 0.5% सॉल्यूशन, सॉल्यूशन को हमको आइसोटोनिक बनाना है ब्लड प्लाज्मा के। ठीक है, तो हमको उसमें कितना sodium chloride रिक्वायर्ड होगा उस आइसोटोनिसिटी को मेंटेन करने के लिए। ठीक है, तो इसमें ई Value दे रखी है KCl की कितनी है, 0.76। ठीक है, तो हम इसको गिवन क्या क्या हो गया, कितना परसेंटेज सॉल्यूशन है? 0.5% है। ई वैल्यू कितनी है? 0.76। तो हम ऊपर वाले फॉर्मूला में लिखेंगे तो amount of sodium chloride required 0.9 minus percentage of drug कितना है? 5% और ई वैल्यू कितनी है? 0.76। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? 0.52 ग्राम। हेंस तो 0.52 ग्राम ऑफ sodium chloride जब हम 0.5% सोडियम, अ, पोटेशियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में मिलाएँगे तो वो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा? आइसोटोनिक हो जाएगा। तो हमको यहाँ पे sodium chloride के इक्विवेलेंट हमने उस सॉल्यूशन को बना लिया। इससे हमको ये पता चलता है कि वो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा? आइसोटोनिक हो जाएगा। तो इस मेथड के द्वारा हम उस सॉल्यूशन की आइसोटोनिसिटी को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं लास्ट मेथड जो है वो White-Vincent method या V-Value Method कहलाती है। अभी तक हमने जितने भी मेथड देखी सब में हमने कोई ना कोई अमाउंट निकाला है, ठीक है। कभी हमने एडजस्टिंग सब्सटेंस का अमाउंट निकाला है, कभी हमने सब sodium chloride का अमाउंट निकाला है। ये मेथड थोड़ी सी डिफरेंट है। इस मेथड में हम वाटर का अमाउंट निकालते हैं, एडिशन ऑफ लिक्विड का मतलब addition of water to the given amount of the drug. हम उसमें कितना पानी मिलाएँगे कि वो आइसोटोनिक हो जाएगा। अभी तक हम सॉल्यूट का देख रहे थे, अब हम सॉल्वेंट का वैल्यू इसमें निकालने लगे। इतना ही डिफरेंस है ये बाकी मेथड से और इसमें। Followed by the addition of some other isotonic solution, उसमें और कुछ isotonic solution को मिला के हम उसका फाइनल वॉल्यूम क्या कर लेते हैं, आइसोटोनिक बना लेते हैं। The amount of water that should be added in a given amount of the drug to make an isotonic solution is calculated from the solution formula. अब हमको वो अमाउंट ऑफ वाटर कैसे पता चलेगा कि हम हमारे गिवन अमाउंट ऑफ ड्रग में उसको मिलाएँ और वो सॉल्यूशन आइसोटोनिक हो जाए, तो इसके लिए ये फॉर्मूला है, इतना ये फॉर्मूला है। तो V is equal to क्या है, V क्या है यहाँ पे, volume of the water needed to make a solution isotonic. W क्या है यहाँ पे, the weight of the drugs in the gram. E क्या है, sodium chloride equivalent value, जो कि हमने प्रीवियस मेथड में भी कैलकुलेट करी थी। और ट्रिपल वन पॉइंट वन क्या है, ये एक्चुअली रेशियो है hundred M L into the zero point nine gram, मतलब sodium chloride का हम जो 0.9% सॉल्यूशन ले रहे हैं उसका रेशियो अगर हम उसको सॉल्व करते हैं तो हमको ये वैल्यू मिलती है। ये कांस्टेंट है हमेशा, ठीक है, क्योंकि हम उसको sodium chloride के बराबर ले रहे हैं। तो इस वैल्यू में जब हम, तो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये इसलिए लिखा गया है कि ये वैल्यू जो आई है वो इस कैलकुलेशन के थ्रू निकाली गई है, ठीक है। और हमारा जो फाइनल जो फॉर्मूला है वो सिर्फ इतना सा है, V is equal to W into E into triple one point one, ठीक है। अब हम एक एग्जाम्पल भी लेंगे इसमें, जैसे कि बाकी सब उसमें लिया था, और इसको समझेंगे। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले रहे हैं कि make a 50 M L isotonic solution from the 0.5 gram of boric acid. E value जो है बोरिक एसिड की कितनी दी हुई है, 0.5। तो हमको क्या क्या दे दिया, अमाउंट ऑफ बोरिक एसिड दे दिया, रिक्वायर्ड अमाउंट हमारा 50 एम एल है, और ई वैल्यू कितनी बोरिक एसिड की, 0.5। तो फर्स्टली हमको इस वैल्यू में पुट कर देना है, तो वॉल्यूम हमको निकालना है। वेट ऑफ दिस सब्सटेंस कितना दे रखा है, 0.5, तो हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। ई वैल्यू कितनी है, 0.5, वो भी लिख ली, और इससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो 27.8 एम एल हमको वाटर लगेगा। कितना लगेगा, 27.8 एम एल। तो मतलब ये कि 0.5 ग्राम ऑफ बोरिक एसिड को जब हम 27.8 एम एल वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो वो सॉल्यूशन आइसोटोनिक हो जाएगा। लेकिन इस टोटल वो का टोटल वॉल्यूम जो है वो हमको कितना चाहिए था, 50 एम एल, उतना तो हुआ नहीं, ठीक है, ये तो 27.8 ही एम एल होगा। तो इसको 50 एम एल बनाने के लिए क्या करेंगे हम, उसमें रिमेनिंग 27.8 में हम कितना दूसरा सॉल्यूशन मिला दे कि वो 50 एम एल हो जाए, तो वो हो जाएगा कितना, 22.8 M L, 22.2 M L, बाईस दशमलव दो एम एल हम दूसरा कोई सॉल्यूशन मिलाएंगे, जो कि जनरली क्या होता है, 0.9% sodium chloride का सॉल्यूशन होता है, क्योंकि ये एक isotonic सॉल्यूशन होता है। तो जैसे कि हमने पहले फॉर्मूले में बोला था कि अगर सॉल्यूशन आइसोटोनिक नहीं होगा तो हम उसमें फिर कोई और दूसरा सॉल्यूशन मिला के उसे क्या कर देंगे, फाइनल वॉल्यूम कैसे करेंगे, दूसरे isotonic सॉल्यूशन को मिला के भी एडजस्ट किया जा सकता है। तो यहाँ पे हमने वही किया है। अब हमको ये रिक्वायर्ड अमाउंट नहीं मिला तो हमने जो रिमेनिंग अमाउंट मिलाया है वो कोई दूसरा isotonic सॉल्यूशन मिलाया है, और वो जनरली 0.9% sodium chloride solution ही होता है। तो टोटल वॉल्यूम हमारा 50 एम एल हो जाएगा, और जिसमें हमने 0.5 ग्राम बोरिक एसिड को मिक्स किया। तो ये सारी चारों मेथड्स हैं जिसके द्वारा हम मेथड्स आइसोटोनिसिटी किसी भी सॉल्यूशन की एडजस्ट कर सकते हैं और Tonicity किसी भी सॉल्यूशन की डिटरमाइन कर सकते हैं। तो होप आपको ये समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन हो तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। Thank you, आज के लिए इतना ही, फिर अगले लेक्चर में हम मिलेंगे।